गैस पर नेप्थलीन की गोलियाँ रखते ही चौंक जाओगे। साथ ही मैं बहुत ही useful tips and tricks मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। वीडियो बहुत ही यूजफुल और इंटरेस्टिंग होने वाला है, एंड तक जरूर देखिए। पसंद आए तो दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूले। तो चलिए देखते हैं यहाँ पे हमारी पहली टिप कौन सी है। तो देखिए, अक्सर हम जो साड़ी है, ब्लाउज, पेटीकोट एक साथ रखते हैं, ज़्यादातर इसके लिए कवर मंगवाते हैं, पर आज के बाद बिल्कुल ही कवर मंगवाने की ज़रूरत नहीं है। बिल्कुल आप बिना कवर के ही साड़ी को बहुत अच्छे से रख सकते हो, पेटीकोट को, ब्लाउज़ को एक ही जगह पे। कई बार क्या होता है ना, हड़बड़ी में हम इधर उधर चीज़ें रखते थे, फिर टाइम पे मिलती नहीं है और अलमीरा में इतने ज़्यादा कपड़े हो जाते कि बैठने की जगह ही नहीं मिलती, बहुत सारे कपड़े हम रख नहीं पाते, तो इसके लिए भी ये बहुत ज़्यादा काम आने वाला है। तो देखिए, अगर हैंग करना चाहते हो तो हैंग करके भी रख सकते हो और इस तरीके से अगर सिर्फ फोल्ड करके रखना चाहते हो तो बिल्कुल छोटी फोल्डिंग भी होगी और बड़ी भी होगी। बहुत ही आसानी से ब्लाउज़ के अंदर हमने साड़ी को सेव कर लिया है, जिससे कि बहुत ही अच्छे से ये बिल्कुल ख़राब नहीं होगी और टाइम पे सारी चीज़ें कम जगह में आपको मिलेगी। और यहाँ पे हमारी नेक्स्ट टिप है, अब दिवाली में जो भी बचे हुए दिए हैं ना, कई कभी कभार बच्चों के हाथ से का दिया टूट जाता है, तो टूटा हुआ मिट्टी का दिया बहुत ही कमाल का रीयूज़ कर सकते हो। अगर टूटा हुआ नहीं है तो मेरे कहने पे एक दिए को तोड़ के ये वाला ट्रिक फॉलो कर लीजिए, आपका घंटों का काम मिनटों में हो जाएगा। और वो कैसे, चलिए देखते हैं। तो यहाँ पे मैंने एक मिट्टी का दिया ले लिया है और उसको हमें अच्छे से कूट कर बारीक इसका पाउडर बनाना है। चाहो तो थोड़ा बारीक इस तरीके से करके मिक्सी जार में डाल के भी घुमा के पाउडर बना सकते हो, पर खलबत्ते में कूटने में बहुत ही आसानी से ये पाउडर बन जाता है। तो देख सकते हो मैंने इसको बना लिया है और थोड़ा सा पाउडर इस साल भर चलेगा। और यहाँ पे आप देख सकते हो आधा ही दिया मेरे पास था, आधा तो उसके टुकड़े मिले नहीं थे, तो मैंने बस आधे दिए को इस तरीके से बारीक कर लिया है। और ये जो दिया है ना, जैसे ये पाउडर है तो आप इसे बॉटल में भर के रख सकते हो और इसे गीला करके भी आप बॉटल में भर के रख सकते हो, जैसे चाहे रखिए। पर यूज़ करने से पहले हमें इसके अंदर थोड़ा सा डालना है पानी, विनेगर, या फिर आप यहाँ पे थोड़ा नींबू का रस भी डाल सकते हो। अगर विनेगर भी नहीं है, नींबू का रस भी नहीं है, तो सीधा थोड़ा सा पानी डाल के इसे यूज़ कर लीजिए, आपका काम बन जाएगा। या फिर विनेगर है तो हल्का सा विनेगर डाल दीजिए। तो ये देखिए मैंने इसको पेस्ट को तैयार कर लिया है। और हमारे घर के जो तांबे पीतल के बर्तन होते हैं, मूर्तियाँ होती हैं और कई कई बड़े बड़े बर्तन होते हैं, उसको भी आप बहुत ही आसानी से साफ़ कर सकते हो। इसका रिजल्ट आपके सामने है, ना पीताम्बरी ना साबुन ना किसी भी चीज़ की यहाँ पे केमिकल की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। जहाँ जहाँ ये पेस्ट लगा है वहाँ पे आप देख सकते हो इसका बिल्कुल ये क्लीन होता हुआ नज़र आ रहा है। और जहाँ पे नहीं लगा वो अभी भी बहुत ज़्यादा काला है, डल है। तो देखिए कितना कमाल का आइडिया है, पुराने दिए से इस तरीके से आपका घंटों का काम मिनटों में हो जाएगा। ना आपको रगड़ना है, ना मांझना है, ना किसी चीज़ का यूज़ करना है। तो देख सकते हो कितने अच्छे से क्लीन हो चुका है। और आप जैसे साफ़ करते ही होंगे ये बर्तन तो कितनी ज़्यादा मेहनत लगती है। अगर नॉर्मल इसे किसी भी और केमिकल से साफ़ करते हैं तो बहुत ज़्यादा रगड़ना पड़ता है और तुरंत ही ये काले हो जाते हैं रखे रखे। और भगवान जी की मूर्ति के ऊपर कोई भी केमिकल यूज़ करने का मन भी नहीं करता। तो इस तरीके से बिल्कुल नेचुरल तरीके से आप इसे साफ़ कर सकते हो।
ज़रूर ट्राई करके देखिए। और जैसे हम सभी लेडीज़ को पता है आ, कुछ भी त्यौहार आता है तो ये सारे बर्तन चमकाने का काम हमारा ही होता है, तो बिल्कुल हाथ काले हो जाते हैं करते करते ये, पर आज के बाद ये दिक्कत बिल्कुल भी नहीं आएगी। पुराने दिए का ऐसा यूज़ आपने इससे पहले कभी देखा है क्या? मुझे कमेंट में ज़रूर बताइए और पसंद आया होगा तो ज़्यादा से ज़्यादा फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ शेयर कीजिए। तो देख सकते हो मैंने पूरे तांबे के ऊपर ये वाला पेस्ट लगाया है और बिल्कुल थोड़ा सा लगता है, ऐसा नहीं कि बहुत ज़्यादा लगता है, बहुत देर इसे रखना पड़ता है, बिल्कुल नहीं। देख सकते हो लगाया और बिल्कुल इसे लगा के मैंने इस तरीके से पूरे जगह पे साफ किया और बिल्कुल ये चमकने भी लगा। मतलब कुछ ही सेकंड का आपका ये काम है और ख़त्म हो जाएगा तुरंत ही। और हाँ, आप ये वीडियो किस गांव से या शहर से देख रहे हो मुझे जल्दी से कमेंट बॉक्स में बताइए, ताकि मेरा वीडियो कहाँ कहाँ पहुँचा मुझे पता चल सके। तो देख सकते हो कितने अच्छे से चमक रहा है और वो भी बिना किसी केमिकल्स के और सिर्फ और सिर्फ पुराने दिए की मदद से। और यहाँ पे इसे आपको रोज़ रोज़ बनाने की भी ज़रूरत नहीं है, एक बार बना के भी आप कहीं भी पाउडर बनाकर रख सकते हो। और यहाँ पे हमारी नेक्स्ट टिप है कंघी के लिए। देखिए जब भी हम मार्केट से नई कंघी लाते हैं, कोई कोई अच्छी निकल जाती, कोई कोई बहुत ज़्यादा बालों में चुभने लगती है, स्काल्प बिल्कुल दर्द करने लगता है। और ये नई कंघी है तो बिल्कुल इसे फेंकने का भी मन नहीं करता है, तो इसे आप घर पे ही ठीक कर सकते हो। एक तो देखिए यहाँ पे आपको क्या करना है, नेल पेंट लेना है और कंघी के ऊपर कुछ इस तरीके से इसे हल्का हल्का लगाना है। और आप देखोगे इसकी जो थोड़ी सी रेशे होते हैं ना, जो कि बाहर की तरफ नोक की तरह निकले होते हैं, वो इस तरीके से दब जाते हैं, कवर हो जाते हैं, जिससे कि आप देखोगे ये बिल्कुल चुभेगा नहीं। और जैसे ये आप बाल में चलाओगे सूखने के बाद और जैसे जैसे नेल पेंट थोड़ा सा निकलने लगेगा, उसी के साथ इसके जो रेशे हैं नुकीले वो भी निकल जाते हैं, जिससे कि आपकी कंघी बिल्कुल आपको चाहिए वैसी मिलेगी और बिल्कुल भी इसे फेंकने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। और यहाँ पे हमारी नेक्स्ट टिप है लहसुन के लिए, प्याज के लिए। देखिए लहसुन प्याज घर में हमारा लगता ही है, तो जैसे यूज़ होता है तो ज़्यादातर आप देखिए हम इसे जब भी छीलते हैं तो हाथों से ना हाथ धोने पे भी स्मेल आती है, जो कि कहीं बाहर जाओ तो अच्छा नहीं लगता या फिर पूजा करनी कुछ भी होता है तो बिल्कुल मन नहीं करता है। और कितना भी आप इसे साबुन से धो लो, पानी से धो लो तो ये नहीं निकलती स्मेल। तो इसके लिए आपको क्या करना है, देखिए आपको लेना है टूथपेस्ट, कोई भी टूथपेस्ट आप यहाँ पे यूज़ कर लीजिए। आप देखोगे आ, सारा जो इसका बैड स्मेल है ना हाथों का, या फिर कहीं भी कपड़े के ऊपर लगाए या किसी बर्तन में प्याज लहसुन की बैड स्मेल रिमूव हो करने का आपको चाहिए तो बस आपको यहाँ पे टूथपेस्ट का यूज़ करना है। आप देखोगे बहुत ही अच्छे से वो सारी स्मेल निकल जाती है और आपको ज़्यादा कुछ करने की ज़रूरत भी नहीं पड़ती। चलिए देखते हैं हमारी नेक्स्ट टिप कौन सी है। तो देखिए यहाँ पे मैंने गैस को ऑन कर दिया है और गैस के ऊपर रखी है नेफ्थलीन की गोली। नेफ्थलीन की गोली को हल्का सा हमें गर्म करना है। हल्का सा ये गर्म होते ही यहाँ पे हमें लेना है पानी। पानी के अंदर ये गोली डाल दीजिए और गैस पे ये पानी रख के इसे गर्म करना शुरू कर दीजिए।
नेफ्थलीन की गोली को आप सीधे पानी में डाल के भी गर्म कर सकते हो, पर उसमें थोड़ा टाइम लगता है इसे पिघलने में, इसलिए मैंने गैस के ऊपर इसे थोड़ा सा पहले गर्म कर रखा है। और जैसे ही जैसे पानी गर्म होने लगेगा तो नेफ्थलीन की जो गोली है वो भी पिघलने लगती है और इसमें से ऑयली सा एक लिक्विड निकलता है। और ये बिल्कुल आपका सोल्यूशन ये बन के तैयार जो होने वाला है ना, इसे आप घर में दो तीन अलग अलग तरीके से यूज़ कर सकते हो। और सबसे बड़ा जो आजकल का झंझट है सभी घरों का, वो भी दूर हो जाएगा और बिल्कुल आपको घर में और किसी भी केमिकल की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी इसके बाद। तो इसे कब कहाँ कैसे यूज़ करना है वो तो हम जानेंगे ही। पहले देखिए पानी जैसे गर्म हो रहा है तो इसके अंदर से जो भी थोड़ा सा ऑयली सा लिक्विड होता है ना वो निकलने लगता है, क्योंकि नेफ्थलीन की गोली पिघलने लगती। बस आपको यहाँ पे एक बात का ध्यान रखना है कि जब भी आप आप इसके लिए जो बर्तन यूज़ कर रहे हो ना, वो ऐसा बर्तन ले लीजिए जिसमें आप डेली खाना नहीं बनाते हो, कोई ऐसा ही पड़ा हुआ बर्तन, क्योंकि इसकी जो स्मेल होती है ना वो थोड़ी सी इस बर्तन को रह जाती, धोने के बाद भी एक दो बार धोना पड़ता है तब जाके निकलती है। तो इस बात का ध्यान रखें। इसके बाद देखिए मैंने कॉटन ले लिया है और कॉटन के गोले बनाकर इस तरीके से हमें इस वाले लिक्विड को अच्छे से कॉटन को भिगोना है लिक्विड से। और ये जो कॉटन के गोले हैं ना, आप ज़्यादा भी बना सकते हो आपके घर के रिक्वायरमेंट के हिसाब से। और दूसरा इसका, दूसरे तरीके से कैसे यूज़ करना है, तो यहाँ पे हमें लेना है स्प्रे बॉटल। स्प्रे बॉटल के अंदर हम इसे थोड़ा डालेंगे और थोड़ा बचाएंगे अगले और एक तरीके से यूज़ करने के लिए। तो देखिए यहाँ पे मैंने इसे स्प्रे बॉटल के अंदर डाल दिया है और ये जो लिक्विड है ना आपके घर के सारे कीड़े मकोड़ों को, बैड स्मेल को रिमूव कर देगा। आपके घर में अगर सिंक में से बैड स्मेल आ रही है या फिर कॉकरोच यहाँ से निकल रहे हैं तो बस आपको इसे डालना इस तरीके से लिक्विड भी डाल सकते हो या फिर एक कॉटन का गोला रख दीजिए, किचन में हर जगह इसे रख दीजिए। इसके स्मेल से एक भी कॉकरोच आपके घर में नहीं रहेगा और साथ ही में बहुत अच्छी खुशबू भी आएगी। इसे आप स्प्रे की तरह भी यूज़ कर सकते हो, रात में सोने के पहले कीजिए, बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा। और हाँ, आपको सबसे ज़्यादा कौन सी ट्रिक अच्छी लगी कॉमेंट में ज़रूर बताइए। वीडियो पसंद आया हो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल पर नए आए हो तो सब्सक्राइब करें।